के वीडियो में सेल्फ इंडक्शन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। तो हमारे पास एक एग्जांपल है कि एक कॉयल है हमारे पास, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। इस कॉयल का सेल्फ इंडक्टेंस एल है जो कि 0.54 हेनरी दिया हुआ है। इसमें करंट जो है इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, जैसा कि डायरेक्शन फिगर में दिखाया हुआ है। और हमको बताना है rate of decrease in current दिया हुआ है हमको minus zero point zero three ampere per second. अब हमको निकालना है कि सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा, मतलब कि सेल्फ इंडक्शन की वजह से जो इसमें ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा वो कितना होगा, और ए और बी किस ए, ए और बी में से कौन सा पॉइंट हाइयर पोटेंशियल पर है, ये हमको निकालना है, बताना है। तो आइए हम इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो अब हमको बताना है कि सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ, तो हम लोग जानते हैं कि E is equal to minus L D I by D T, ये हमारे पास फार्मूला होता है। तो चलिए, माइनस एल की वैल्यू कितना दिया हुआ है 0.54 और D I by D T कितना दिया हुआ है हमको माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री। अब इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा 1.62 into ten to power minus two volt. तो इसका मतलब ये हुआ कि सेल्फ इंडक्शन की वजह से इस कॉयल में जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी 1.62 point six two into ten to power minus two. अब हम लोग आते हैं बी पार्ट में। हमसे पूछ रहा है कि ए और बी में से किसका पोटेंशियल ज्यादा होगा, तो इसको हम लोग लेंज लॉ से समझ सकते हैं। अब हमारे पास जो करंट है उसकी वैल्यू क्या हो रही है, टाइम के साथ डिक्रीज हो रही है। तो जब इस करंट की वैल्यू डिक्रीज होगी तो इसमें जो इंड्यूस्ड करंट फ्लो करेगा वो भी इसी के डायरेक्शन में फ्लो करेगा। तो जो इंड्यूस्ड करंट होगा जब वो इसी के डायरेक्शन में फ्लो करेगा, तो जब हम लोग यहाँ पर एक इक्विवेलेंट बैटरी बनाएँगे तो वो किस तरह का बनाएँगे, इस तरह का बनाएँगे। तो जब हम बैटरी इस तरह का बनाएँगे तो इस डायग्राम से ये क्लियर हो जाता है कि किसका पोटेंशियल ज्यादा होगा। तो यहाँ पर देखिए ए का पोटेंशियल ज्यादा होगा और बी का पोटेंशियल कम होगा। तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, V A greater than V B. तो इस तरह से हम डायग्राम बनाकर ही ये पोटेंशियल जो है चेक कर सकते हैं कि किसका पोटेंशियल ज्यादा होगा और किसका कम होगा। ये दूसरा एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। तो दूसरे एग्जाम्पल में इस तरह का डायग्राम हमारे पास है। एक हमारे पास रेजिस्टेंस है, ये पॉइंट जो है वो ए लिखा हुआ है। इसमें जो करंट है वो इस तरह से फ्लो कर रहा है, ये डायरेक्शन इसका दिया हुआ है। यहाँ बीच में एक कॉयल लगा हुआ है और कॉयल के आगे एक बैटरी लगी हुई है और यहाँ पर हमारा पॉइंट बी है। इस तरह से बैटरी का जो ईएमएफ है वो ई है और ये जो कॉयल है उसका सेल्फ inductances एल है, रेजिस्टेंस आर दिया हुआ है हमको, और इसमें करंट इस तरह से फ्लो कर रहा है।
ठीक। तो जो रेजिस्टेंस है, उसकी वैल्यू हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है। जो रेजिस्टेंस है वो हमको क्वेश्चन में दिया है कि टेन ओम है और इसके बाद जो सेल्फ इंडक्टेंस है वो फाइव हेनरी दिया हुआ है। जो ईएमएफ है, इस सेल का जो ईएमएफ है वो भी हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है। ईएमएफ दिया है ट्वेंटी वोल्ट और हमको दिया हुआ है जो करंट है, जो करंट है, ये जो करंट है वो भी हमको दिया है टू एम्पियर। और हमसे क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है कि वी ए बी निकालिए, जबकि rate of decrease in current जो है, मतलब कि find V A B if D I by D T is equal to minus one ampere per second. ये चीजें दी गई हैं और हमको जो है वी ए बी निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इंडक्टर में देखिए, जब करंट चेंज हो रहा है तो इंडक्टर में एक ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। तो पहले हम इंडक्टर में जो ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहा है वो हम निकाल लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले इस इंडक्टर में कितना ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा हम उसकी बात करेंगे। तो सोल्यूशन में देखिए, तो induced EMF E is equal to minus L D I by D T. तो इसमें वैल्यूज को रखते हैं, माइनस एल की वैल्यू कितना है five, D I by D T कितना है माइनस वन, तो ये कितना आ गया हमारा फाइव वोल्ट आ गया। अब देखिए हमको क्या करना है कि अब हमको जो है लेंज लॉ की मदद से ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो, यहाँ पर जो कॉयल लगा हुआ है उस कॉयल में जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा तो हम उस कॉयल के जगह पर इतने वोल्ट की एक बैटरी रखेंगे। तो हमारा जो नया डायग्राम होगा वो क्या हो जाएगा, जो नया डायग्राम होगा वो इस तरह से हो जाएगा कि हमारे पास एक रेजिस्टेंस हो जाएगा। रेजिस्टेंस जो है वो टेन ओम का है और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो कॉयल है उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा फाइव वोल्ट का और इसके जगह पर हम एक सेल रिप्लेस करेंगे। और सेल रिप्लेस करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो डायरेक्शन इंड्यूस्ड करंट का होगा उसी के हिसाब से यहाँ पर हमको सेल रिप्लेस करना है। तो यहाँ पर देखिए करंट जो है वो डिक्रीज कर रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस ईएमएफ की वजह से जो इंड्यूस्ड करंट फ्लो करेगा वो इसको सपोर्ट करेगा। इसका मतलब है कि ये जो फाइव वोल्ट की बैटरी है वो इसके जगह पर किस तरह से प्लेस की जानी चाहिए, इस तरह से प्लेस की जानी चाहिए, क्योंकि जब हम इस सेल को इस तरह से प्लेस करेंगे तभी जो है इसमें से जो करंट देगा ये बैटरी, जो करंट देगा वो इसको सपोर्ट करेगा। अच्छा, अब हमारे पास जो दूसरा सेल है उसको ज्यों का त्यों लगा देंगे जैसा क्वेश्चन में दिया हुआ है। ये ट्वेंटी वोल्ट का है और यहाँ पर हमारे पास पॉइंट बी है। ठीक है, अब I current इसमें फ्लो कर ही रहा था, वो हम इसमें दिखा देते हैं।
तो बस अब कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे किरचॉफ्स लॉ लगाया जाता है सेम टू सेम हमको काम वैसे ही करना है। तो बस हम यहाँ से चलना शुरू करेंगे तो यहाँ से जब चलना शुरू करेंगे तो इसका पोटेंशियल क्या लिखेंगे? वी ए अब ये देखिए हम यहाँ प्लस यहाँ माइनस लिखेंगे तो माइनस टेन आई यहाँ पर देखिए माइनस से प्लस तो प्लस फाइव प्लस से माइनस माइनस ट्वेंटी और जैसे ही हम लास्ट पॉइंट पर पहुँचेंगे तो लिखेंगे वी बी तो अब हमको देखिए V A minus V B निकालना है तो ये कितना हो जाएगा हमारा? टेन अब आई की वैल्यू क्वेश्चन में कितना दिया है? टू तो ten into two minus fifteen इसमें से इसको फिफ्टीन तो अच्छा तो ये माइनस फिफ्टीन होगा तो इधर आएगा तो प्लस फिफ्टीन हो जाएगा। तो कितना हो गया हमारा? ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन मतलब थर्टी फाइव। तो हमारा आंसर कितना आ गया? Thirty five volt.